जय हिंद। आपके अपने चैनल New study 24 के brahmastra series में आज हम राज्य भाग 6 के बारे में बताएंगे और बताएंगे BPSC दरोगा एंड अदर कंपटीशन में कितना मार्क का पूछा जाता है। इसके साथ ही बताएंगे राज्य में कौन-कौन से बॉडी है, मतलब आपको क्या-क्या एग्जाम में पढ़ना है, इन सभी के बारे में आपको बताएंगे। ये सब बताने से पहले जो भी नए स्टूडेंट आए हैं उनको brahmastra series पहले समझ लीजिए। brahmastra series में पहला वीडियो गाइड वीडियो जिसमें क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का एनालिसिस करके बताते हैं, जिससे कि आप कम टाइम में बहुत बेहतर तैयारी कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं 67वीं BPSC 5 से 6 महीना में निकालना चाहते हैं पीटी, तो आप गाइड वीडियो या brahmastra series का जो पूरा प्लान है वो सभी देखिए, क्योंकि ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। सेकेंड वीडियो आपको उसमें टेस्ट वीडियो प्रोवाइड करवाते हैं। टॉपिक वाइज टेस्ट देने की वजह से आप समझ पाएंगे कि मेरा पोटेंशियल क्या है, मेरा वास्तविक ताकत क्या है, क्योंकि पता होना चाहिए कि मेरा कौन सा टॉपिक मजबूत है और कौन सा टॉपिक में अभी और मेहनत करने की ज़रूरत है। जिस टॉपिक में अधिक मेहनत करने की ज़रूरत है उसे कैसे समझ पाइएगा। एक बात बताइए, आपके चेहरे पर कुछ लगा हुआ है या आपके अंदर कुछ है वो आप नहीं देख पाइएगा। चेहरे पे कुछ लगा है उसके लिए आपको आईना का ज़रूरत पड़ेगा। तो टेस्ट क्या करता है, उस टॉपिक का आईना है, समझिए, आपको दिखाता है कि इस टाइप का एग्जाम आता में क्वेश्चन आता है और आप इस प्रकार से तैयारी किए हैं। यदि आप इस प्रकार से तैयारी किए हैं तो आप इस टॉपिक के, के साथ इस एग्जाम के लायक हैं, समझ रहे हैं। और यदि नहीं किए हैं तो आपको अभी टाइम है, 5 महीना भी टाइम है कि आप मेहनत कीजिए। यदि मेहनत नहीं कीजिएगा तो कुछ नहीं होने वाला है। अरे मेहनत से तो बड़े-बड़े पहाड़ टूट गए। ये एग्जाम क्या चीज़ है, अपने अंदर हौसला, जुनून और अपने पोटेंशियल को समझिए कि मेरा पोटेंशियल क्या है, हम क्या कर सकते हैं। जब तक ये नहीं समझेंगे BPSC पास नहीं करने वाले हैं। आप BPSC को यदि हल्के में लीजिएगा तो कंपटीशन अब हल्का नहीं रहा, रह गया, क्योंकि अब इसमें हर इंजीनियर, मेडिकल क्षेत्र, यूपीएससी तैयारी करने वाले हर सभी क्या कर रहे हैं, BPSC में आज फॉर्म भर रहे हैं। तो आपका जो फाइट होने वाला है नॉर्मल से फाइट होने नहीं वाला है, क्योंकि भाई कोई 15 घंटा मेहनत करता है तो भाई रिजल्ट उसी को होगा, सीधा सा बात है। आप यदि मेहनत नहीं करते हैं तो आपको कैसे मिलेगा? इसीलिए आप भी मेहनत कीजिए। और आप कहिएगा कि हम पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, इससे भी BPSC निकलने वाला नहीं। BPSC निकलेगा हार्ड वर्क से कभी भी नहीं निकल सकता, जब भी निकलेगा वो स्मार्ट वर्क से निकलेगा। तो इसीलिए आपको स्मार्ट वर्क करना जरूरी है। थर्ड वीडियो जो हम प्रोवाइड करवाते हैं वो explanation video, topic wise test का पूरा एक्सप्लेन करके बताते हैं कि आपको क्या पढ़ना चाहिए, कितना पढ़ना चाहिए, यदि इस टॉपिक में क्या-क्या एक्स्ट्रा फैक्ट है जो यदि आप पढ़ने में सक्षम नहीं है, नहीं समझ पाते हैं अदर जगह से, तो आप तीनों वीडियो देखिए और एक महीना पढ़ के देखिए। हम गारंटी देते हैं एक महीना के बाद जो टॉपिक ख़त्म होगा आप उस टॉपिक का हीरो रहेंगे। अभी पैंतालीस पैंतालीस दिन में आपको पता है कि साइंस और History दो टॉपिक ख़त्म हो चुके हैं। अब दो से तीन दिन, चार दिन में मतलब डे पचास तक आपको पॉलिटिकल भी ख़त्म हो जाएगा, मतलब अच्छा खासा सत्तर मार्क का लगभग ख़त्म हो जाएगा। मतलब 120 दिन बोले ना, तो 120 दिन मतलब 120 दिन, 120 दिन में डेढ़ सौ मार्क का क्वेश्चन पूरा ख़त्म होगा और वो आपको भी करना होगा। यदि आपको रिजल्ट चाहिए तो आपको भी ये करना होगा। ऐसे थोड़ी होता है कि आए पढ़ लिए, कल पढ़ लेंगे, परसों पढ़ लेंगे, उससे कुछ नहीं होने वाला है। अरे वैसे करने वाले तो सपने तो सभी देखते हैं, लेकिन पूरा उसी का होता है जो मेहनत करता है, जो मेहनत के पसीनों में भीगता है। ये देर न करते हुए टॉपिक को प्रारंभ करते हैं। आज का टॉपिक स्टेट गवर्नमेंट मतलब राज्य सरकार है। राज्य सरकार में आपको क्या सब देखना है? राज्य सरकार में सबसे पहला राज्यपाल, मुख्यमंत्री, विधान परिषद और विधानमंडल, ये सभी बॉडी देखना है। इतना ही बॉडी है जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है वो है राज्यपाल। वो राज्यपाल में आपको क्या देखना है, तो सबसे पहले वो राज्यपाल देखने से पहले थोड़ा अनुच्छेद का क्रम देख लीजिए, जिससे कि आपका वो जो लय बना हुआ है वो लय न टूटे। राज्य सरकार जो है वो अनुच्छेद एक सौ बावन से लेकर अनुच्छेद दो सौ सैंतीस तक के बीच में राज्य सरकार के बारे में वर्णन किया गया है और राज्य सरकार के बारे में बताया गया कि उसकी क्या शक्ति है, उसको क्या काम करना चाहिए, उसका क्या मतलब वो हर चीज़, हर वो डायमेंशन के बारे में चर्चा किया है। तो ये तो समझ गए आप कि अनुच्छेद एक सौ बावन से लेकर अनुच्छेद दो सौ सैंतीस तक किसका वर्णन किया गया है, राज्य के बारे में वर्णन किया गया है। इसमें दे सबसे इंपॉर्टेंट आपको बता दिए क्या है, वो है राज्यपाल। अक्सर क्वेश्चन पूछता है राज्यपाल से। यदि आप कॉपी पेन नहीं है, यदि आपके पास बुक है तो बुक पे ही लिख लगाइए, उसको भिविया कीजिए, क्योंकि ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में यहाँ से एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, फिक्स है। इसीलिए आप उसे भिविया कीजिए, उससे रिलेटेड जोड़ के और ये टॉपिक अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो इसीलिए इस टॉपिक को अच्छे से देखिए। और इस टॉपिक का सबसे बड़ी खास बात इसमें क्या है कि कोई भी अनुच्छेद को एक क्रम में नहीं बना के दिया। जैसे कि आप आपको बताए थे ना पीछे, मंत्रिपरिषद, संसद, सबका एक क्रम बनाया गया था कि इतना है, उच्च सुप्रीम कोर्ट, ये हर चीज़ का वहाँ एक अनुच्छेद का क्रम बनाया था। लेकिन आप जो ये टॉपिक पढ़ रहे हैं स्टेट, इसमें कोई नहीं बनाया गया है। राज्यपाल का भी अनुच्छेद डिफरेंट डिफरेंट करके दिया गया है। तो लेकिन प्रॉपर आपको ये समझना है, यहाँ से अनुच्छेद ज़्यादा फोकस नहीं करता, यहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन फोकस करता है उनके शक्ति, उनके कार्य क्षेत्र, उनकी नियुक्ति का क्या एज है, क्या क्या क्राइटेरिया है, वो उसका क्या क्या अनुच्छेद पालन करना पड़ता है, कौन कौन से नियम को पालन करते हुए एक आप राज्यपाल बन सकते हैं, ये सब इसका मेन इम्पोर्टेंट है। इसके साथ ही और क्या क्या इम्पोर्टेंट है ये भी थोड़ा समझ लीजिए। इसके साथ ही आप ये देख लीजिए कि जैसे हम देख देखे थे कि राष्ट्रपति का नियुक्ति अप्रत्यक्ष रूप से किया जाता है, लेकिन राज्यपाल का नियुक्ति कैसे किया जाता है आप ही बताइए। राज्यपाल का क्या प्रत्यक्ष रूप से तो हम लोग वोट नहीं देते हैं, अप्रत्यक्ष रूप से भी कोई नहीं चुनता है, तो ना प्रत्यक्ष रूप से किया जाता है ना अप्रत्यक्ष रूप से। इसका नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। लेकिन ये जो है कार्य करने में स्टेट में स्वतंत्र बॉडी होते हैं, और इस यहाँ से इसमें इसके अलावा भी क्वेश्चन पूछते हैं कि आपातकाल में स्थिति में राज्यपाल की शक्ति किस अनुच्छेद के द्वारा एक विशेष अधिकार मिल जाता है। जब भी आपातकाल कोई भी तरह का का घटनाक्रम हो तो आपातकाल लगाने की शक्ति राज्य को कैसे किया जाए, ये राज मुख्यमंत्री के शक्ति को कैसे कम किया जाए और मुख्यमंत्री के शक्ति को अपने हाथ में लेकर राज्य को संतुलन की स्थिति में कैसे लाए, ये सभी चीज़ का ताकत कौन से अनुच्छेद में किया गया है, ये सभी आपको देखना है। इसके अलावा भी कुछ कुछ क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि मुख्यमंत्री को शपथ कौन कौन दिलवाता है, मुख्यमंत्री के अलावा जो भी विधायक सब हैं, विधायक जीत के जाते हैं ना, उनका शपथ कौन दिलवाते हैं। शपथ के अलावा भी जैसे राष्ट्रपति शासन लगाना है, राज्य में कुछ आपदा स्थिति आए तो उनके लिए सिफारिश कौन करता है, जितने भी हमारे बिहार के शिक्षा व्यवस्था में यूनिवर्सिटी है, उन सभी यूनिवर्सिटी का हेड कौन होता है, राज्यपाल होता है। राज्यपाल अपने आप में एक गौरवान्वित पद है और यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी पूछता है, तो इसीलिए इस टॉपिक को आप बहुत ही बारीकी से पढ़िए। इस टॉपिक को जितना बेहतर आप कर पाएंगे, आपका मार्क नहीं छूटेगा। और यहाँ से ये टॉपिक यदि स्पेशल पढ़ेंगे, जब राज राज स्पेशल पढ़ेंगे तो राज स्पेशल में यही पढ़ना पड़ेगा, राज स्पेशल में अलग से नहीं पढ़ना पड़ेगा। पॉलिटिकल का यही टॉपिक है, वो आपको राज पढ़ना पड़ेगा। राज के स्पेशल में राज्यपाल, राज्यपाल का मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद, विधान विधानमंडल, विधानमंडल के अलावा पढ़ना पड़ेगा उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय के अलावा जिला न्यायालय, न्यायाधीश, पंचायत, ये सब टॉपिक पढ़ना पड़ेगा। और इस टॉपिक के साथ ही धीरे धीरे ये टॉपिक खत्म हो जाएगा पॉलिटिकल। तो आज तो ये तीन टॉपिक आपको पता ही चल गया कि ये तीन टॉपिक क्या है। राज्यपाल, राज्यपाल के अलावा मंत्रिपरिषद और विधानमंडल, ये तीन टॉपिक हैं जो आज के वीडियो में आपको पढ़ना है। आज के वीडियो के साथ ही आप सीखिए, समझिए, आप लोग पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।